नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल एग्जाम गुरुकुल में। दोस्तों, जो लोग चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑल पर करें ताकि वीडियो को कोई भी नोटिफिकेशन में आए आपको मिलती रहे, ताकि आपका वीडियो मिस ना होने पाए। दोस्तों, हम हमारी जो श्रृंखला चल रही है साइंस General Science Top 1000 MCQs प्रश्नों की, उस सीरीज का आज Part-2 पार्ट हम पढ़ेंगे। दोस्तों, ये सब क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपके एग्जाम के लेवल्स के हैं। दोस्तों, जैसा कि इसमें फ़िलहाल भर्तियां निकली हैं दिल्ली पुलिस, राजस्थान पुलिस और उत्तर प्रदेश पुलिस की, उसमें आपको काफ़ी फ़ायदा होगा इन क्वेश्चन को। तो वीडियो को बिना स्किप किए, बिना एक भी क्वेश्चन स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा और लाभ उठाइएगा। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला प्रश्न है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ल्यूमेन आपका ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अधिकतर एग्जाम में देखने को मिलता है, बार बार आता है, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति को लागू जो किया गया था वो 1971 में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए, 1971 में किया गया था। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है? तो वो है आपका आयतन। बाकी तीन, विस्थापन, बल, वेग, ये तीनों कैसी राशियां हैं? सदिश राशियां हैं, लेकिन आयतन सदिश राशि नहीं है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए। तो दोस्तों, इस निम्न में कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है? तो वो है आयतन, ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? तो वो होती है आपका द्रव्यमान। Option number C correct answer है, वो द्रव्यमान प्राप्त होता है हम लोगों को। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से द्रव्यमान भौतिक राशि प्राप्त की जाती है। ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बीकर में पानी ब, पानी पर बर्फ तैर रही है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान सुनिएगा। एक बीकर में पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल यानी उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? चार ऑप्शंस हैं, उतना ही रहेगा, बढ़ेगा, घटेगा या इनमें से कोई नहीं। तो बीकर में जो पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल आपका उतना ही रहेगा, उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए, याद रखिएगा आप सब। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ऊंचाई भू स्थिर उपग्रहों की है? निम्नलिखित में से कौन सी ऊंचाई भू स्थिर उपग्रहों की है? तो वो ऊंचाई है आपका छत्तीस हजार किलोमीटर। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। इस क्वेश्चन को याद रखिएगा दोस्तों, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सी ऊंचाई भू स्थिर उपग्रहों की है, तो वो है ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर। अगला प्रश्न, श्यानता की इकाई क्या है? श्यानता की इकाई क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो श्यानता की इकाई है आपका पॉइज। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। श्यानता की इकाई, श्यानता की इकाई क्या है, यूनिट क्या है? पॉइज है। अगला प्रश्न, एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंका जाए? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हमेशा एग्जाम में देखने को मिलता है। एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंका जाए कि यह अधिकतम दूरी तय कर सके, तो वो एंगल है आपका, कोण है 45 डिग्री। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर है। 45 डिग्री पर किसी भी गेंद को फेंकेंगे या किसी वस्तु को फेंकेंगे तो वो अधिकतम दूरी तय करती है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर है 45 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तु को गर्म करने पर उसको अणुओं की, आपको बताना है वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं पर क्या प्रभाव पड़ता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लेवल का क्वेश्चन है, याद रखिएगा आप सब। वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की क्या होती है, तो उसके अणुओं की चाल बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। किसी भी वस्तु को गर्म करते हैं तो उसके अणुओं की चाल बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? अच्छा क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन बार बार एग्जाम में देखने को मिलता है। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है, तो वो होता है thirty seven degree Celsius. Option number B आपका करेक्ट आंसर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक किलो कैलोरी उष्मा का मान कितना होता है? एक किलो कैलोरी उष्मा का मान कितना होता है, तो वो होता है आपका four point two multiply ten power three joule, यानी चार दशमलव दो गुणे दस पावर थ्री जूल होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए, याद रखना आप सब दोस्तों। एक किलो कैलोरी उष्मा का मान कितना होता है, तो वो होता है four point two into ten power three joule, option number B. Next question, निम्नलिखित में किसके द्वारा अधिक ज्वालक पैदा होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में किसके द्वारा अधिक ज्वालक पैदा होता है, तो वो होता है आपका भाप द्वारा, ऑप्शन नंबर ए, यानी भाप से सबसे अधिक ज्वालक पैदा होती है, भाप से सबसे अधिक तेज जलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस ताप पर कोई द्रव ऊष्मा पाकर वाष्प में बदलता है क्या कहलाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जिस ताप पर कोई द्रव ऊष्मा पाकर वाष्प में बदल जाता है तो वह क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है आपका क्वथनांक। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है, वो क्वथनांक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? तो ध्वनि तरंगों की प्रकृति जो होती है वो अनुदैर्ध्य होती है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? अनुदैर्ध्य होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगला प्रश्न, प्रकाश में ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश तरंगे हैं। आपको बताना है कि प्रकाश में ध्रुवण की घटना होती है तो उससे क्या सिद्ध होता है कि प्रकाश कैसा है? तो आपका करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा अनुप्रस्थ। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। प्रकाश में ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश अनुप्रस्थ तरंगे हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा आप सब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एम्पियर किसका मात्रक है? ऐसे क्वेश्चन बार बार एग्जाम में देखने को मिलते हैं, इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एम्पियर किसका मात्रक है? तो एम्पियर मात्रक है विद्युत धारा का। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा विद्युत अचुंबकीय है? आपको बताना है, यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए गए हैं, निम्न में से कौन विद्युत अचुंबकीय है, विद्युत का अचुंबकीय है। तो इसमें ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा तांबा। बाकी कोबाल्ट, क्रोमियम, निकिल क्या है, चुंबकीय है, लेकिन तांबा अचुंबकीय है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिक का आकार है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में देखने को मिलता है। नाभिक का आकार कैसा होता है, अरे नाभिक का आकार कितना होता है? तो नाभिक का आकार है आपका ten power minus ten metre. Option number एक आपका करेक्ट आंसर है, ten power ten metre. Next question, radar के आविष्कारक कौन है? जी हाँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। रडार के आविष्कारक कौन है? तो रडार के आविष्कारक हैं टेलर एवं यंग। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। तो रडार के आविष्कारक कौन है? टेलर एवं यंग। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी गैस न्यूनतम ताप पर द्रव में बदल जाती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी गैस न्यूनतम ताप पर द्रव में बदल जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा आप सब। तो वो है, वो गैस आपका है हाइड्रोजन। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। निम्नलिखित में कौन सी गैस न्यूनतम ताप पर द्रव में बदल जाती है? तो हाइड्रोजन है। नेक्स्ट नेक्स्ट तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण प्रश्न जो सीरीज चल रही है एक हज़ार top MCQ science general science के क्वेश्चनों की, उसका आज पार्ट टू था। पार्ट थ्री बहुत जल्दी अपलोड करेंगे। दोस्तों वीडियो को अच्छे से देखिएगा और पूरा वीडियो को लाइक दीजिएगा, अपना भरपूर प्यार दीजिएगा। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।